अधिक तर लोग यही जानते हैं कि रावन सिर्फ स्री राम से ही हरा था लेकिन ये सच नहीं है रावन स्री राम के अलावा शिवजी, बाली, सहस्त्रवाव और दैत्यराज बली से भी पराजुत हो चुके थे बाली से रावन की हार एक बार रावन बाली से युद्ध करने के लिए पहुँच गया था बाली उस समय पूजा कर रहा था रावन बार बार बाली को ललकार रहा था जिससे बाली की पूजा में बाधा उत्पन हो रही थी जब रावन नहीं माना तो बाली ने उसे अपने बा परिक्रमा कर लेता था इस प्रकार परिक्रमा करने के बाद सुर्यों को अर्द अर्पित करता था जब तक बाली ने परिक्रमा की और सुर्यों को अर्द अर्पित किया तब तक रावन को अपने बाजु में दबा कर ही रखा था रावन ने बहुत प्रयास किया लेकिन वह बा बाली ने रावन को छोड़ दिया था दुबारा सहस्त्र बाहु अर्जुन से रावन की हार हुई थी सहस्त्र बाहु अर्जुन के एक हजार हाथ थे और इसी वजह से उसका नाम सहस्त्र बाहु पड़ा था जब रावन सहस्त्र बाहु से युद्ध करने पहुचा नर्मदा में बहग आया था इस पराजे के बाद एक बार फिर रावन सहस्तर बाहू से युद्ध करने पहुच गया तब सहस्तर बाहू ने उसे बंदी बनाकर जेल में डाल दिया था तिसरी बार राजा बली के महल में रावन की हार हुई दैत्य राज बली पाता लोक के उस समय बली के महल में खेल रहे बच्चों ने ही रावन को पकड़ कर घुड़ों के साथ अस्तबल में बान दिया था इस प्रकार राजा बली के महल में रावन की हार हुई शिवजी से रावन की हार रावन बहुत شक्ती शाली था और उसे अपने शक्ती पर बहुत ही घमण था रावन इस घमण के नशे में शिवजी को हराने के लिए कैलाश परवत पर पहुँच गया था रावन ने शिव जी को युद्ध के लिए ललकारा लेकिन महादेव तो ध्यान में लीन थे रावन कैलाश परवत उठाने लगा तब शिव जी ने पैर के अंगुटे से ही कैलाश का भार बढ़ा दिया इस भार को रावन उठा नहीं सका और उसका हाथ परवत के नीच दब गया बहुत प्रहतन के बाद भी रावन अपना हाथ वहाँ से नहीं निकाल सका तब रावन ने शिव जी को प्रसंद करने के लिए उसी समय शिव तांडव स्तरोत रज दिया शिव जी इस तरोत से बहुत प्रसंद हो गए और उसने रावन को मुक्त कर दिया मुक्त होने के पश्चात रावन ने शिव जी को अपना गुरू बना लिया तो कैसी लगी कहानी यदि कहानी अच्छी लगी हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करे तो मिलते हैं अगले स्वमवार को नए कहानी के साथ आपका धन्यवाद